दोरी के सामने आ गई उसके बाबा की सच्चाई अब लेगी वो बड़ा एक्शन नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हंग्री स्पिरिट्स में हंग्री स्पिरिट्स देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजु शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ दोरी को जो हमने देखा है इस दारवाइक में वो कही न कही से सच निकाल ही लेती है उसके बाबा पे जब मुसीबतों के पहाड तूटते हैं तो वो इस बाद को साबित करती है कि मेरे बाबा गलत नहीं है आप लोग गलत हो और वही होता है आज भी जो चल रहा है दोरी में की बात हो रही है तो ये कैसे डोरी सेयन करेगी तो सच तो सामने लेके आई है मगर अब ये सच का करेगी क्या डोरी चलिए बात करते हैं पहले वही निवेदर जिनोंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लिजिए साथ में दोस्तों बेल आइकोन कि आपको हमारे वीडियो के नौटिफेशन मिलते रहे हैं ठक राइन का पोता जो की डोरी की जगा पर इसको लिया गया था जो कि एक्चुली ठकराइन का खून नहीं है तो उसके जो रंगढ़ है जो वो बोलता है वो सिर्फ ठकराइन की शै में बोलता है कि मैं पोता हूं इतनी बड़ी ठकुराइन का, मैं तो ये कर दूँगा, मैं तो वो कर दूँगा, वो डोरी की फ्रॉक फार देता है, डोरी के कपड़े, जो बाबा उसके सिल्के लाये थे, वो फार देता है, गुस्सा आता है, रोना आता है, डोरी को करे तो क्या करे, वो कहता है कि मैं इसकी तब्दील होगी जो अब डोरी सच सामने लेकि आएगे डोरी ने बड़ा अच्छा तारीका निकाला है क्योंकि ऐसे बच्चे डरे हुए बच्चे होते हैं डोरी डरती नहीं है किसी से उसने जो हमने देखा सीरिल में कैसे तारीके से वो डरा के कि तुम्हें बक्री बना दूँगी जो भी बगवान जो भी दकार ये वो कि बक्री बन जाएगा जूट मत बोल और वो सच बोलता है अब ये उसने सच बोला तो डोरी के सामने आएगा तो उसका कोई फाइदा नहीं है क्योंकि ठोकुराइन तो डोरी को वज़े से फटी है उसकी बहू की वज़े से फटी है और जब डोरी सवाल करेगी कि अब बोलो अब बनाओगी अपने बेटे को बंदुवा मजदूर तो यहाँ पे वो फिर से ठोकुराइन की डिस्क्रिमिनेशन पे जो है उंगली उठाएगी सवाल उठाएगी तो यह मुझे कुछ ऐसे से जाती हुए कहानी दिखाई दे रही है दिवाली तो मनेगी दोस्तों अच्छे से मनेगी मगर इसमें end of the day ठाकुराइन ही गलत साबित होगी और डोरी के बाबा सही साबित होगी सचाई की जीत होगी तो देखते हैं आज की कड़ी में क्या होता है कीप वचिंग हंगरी स्पिरिट्स चैनल जैतो सोच